लम्बे समय बार नहान में खेली जा रही फुटबॉल प्रतियोगिता को लेकर नहान में खेल प्रेमियों में खुशी का माहौल है इंटर कालेज फुटबॉल प्रतियोगिता की अगर बात करें तो यह प्रतियोगिता करीब 40 सालों बाद नहान में खेली जा रही है इसके आयोजन से एक बार फिर नहान में फुटबॉल अपनी पहचान बनाने लगा है पुरों में फुटबॉल खिलाडी रहे धनराय स्वामी ने कहा कि सालों बाद नहान क्षेतर में फुटबॉल चैंपिनशिप खेली जा रही है एक समय था जब नहान के फुटबॉल को परदेश ही नहीं देश में जाना जाता था लेकिन अंदेखी के चलते नहान से फुटबॉल गायब होता गया लेकिन आज एक बार फिर इंटर कालेज फुटबॉल चैंपिनुशिप होने के बाद नहान में फुटबॉल जीवित होता देख रहा है उन्हें कहा कि जब पूरो में फुटबॉल मुकाबले नहान के चोगान मैदान में हुआ करते थे तो शेहर के बजार तक बंद हो जाते थे और सभी लोग अपने काम धंदा छोड़ फुटबॉल के मुकाबले देखने पहुचते थे उन्होंने कहा कि फुटबॉल को नहान की पहचान बनाने के लिए सभी को सहीयो करना होगा जिदरसल अगर मेरे से आप असली बात सुने हैं तो मेरे उबर सत्तिर साल की है और आज ये तुर्णमेट देखके यहां पर नहान चोगार में है मैं चारी साल का मैसूस करने लगा हूँ अपर आप यह स्पोर्ट सीटी है नहान यहां पर इन तेंदिस के करीब ने इस कोच फुटबॉल गया है यह देश के अलगलग अलाकों में फुटबॉल की प्रमोस्रे के लिए कार्ये करते हैं और यहां का जो गेम असली गेम जो है वो फुटबॉल ही है यहां जो फुटबॉल के चुटबन लगते थे बजार पूर्वाल के नाम की होती थी, तितनी किसी थी नहीं होती आज बड़ा खुशी का दिन है हम सब स्पोर्ट्समेर के लिए बेरे लिए नहीं सब के लिए लूँए जिन्दा रखने के लिए जो लोग हैं आगर जो यहां की इंडस्ति एडिया है वहां को ऐसे जुरू होने चीह जो फूर्वाल को गोड ले सके तो तूर्नमेंट के लिए गोल ले सके अगर ऐसे गदाभारी व्यत्तारी वरसामिया कराता है या क्योंकि इसमें फॉर नहान को दुबारा फुटबॉल के नाम से एक बार फैर्ल मेरादा होगा इसको दुबारा उसी सेच पे लादा होगा झाल झाल